हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है फॉरेक्स करेंसी पेयर्स के ऊपर और साथ ही कमोडिटीज के ऊपर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 28 March 2024 को यानी कि थर्सडे को कौन सा डाटा आ रहा है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा यहाँ पर आ रहा है और काफ़ी अच्छा मूव हमें देखने को मिल सकता है। तो एक एक करके बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले सिक्स ए एम पर हमारा डाटा आ रहा है और ये जो इंपैक्ट पड़ेगा वो A U D U S D के ऊपर इसका इंपैक्ट पड़ेगा। और जो डाटा आ रहा है वो है रिटेल सेल्स का, और रिटेल सेल्स में यहाँ पे 1.1 पिछली बार था और 0.4 होने की उम्मीद है, यानी कि ये घटने की उम्मीद है। तो अगर यहाँ पर ये घटता है यहाँ पर तो इसकी वजह से जो A U D U S D है उसमें हमें गिरावट देखने को मिल सकती है। और, और यहाँ पर आप इसके ऊपर नज़र रखिए 6 बजे। इसके बाद जो नेक्स्ट डाटा आ रहा है वो 12:30 पी एम पर आ रहा है और इसमें आप यहाँ पर जो है G B P U S D पर यहाँ पर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा क्योंकि इंग्लैंड का डाटा आ रहा है और इंग्लैंड की जीडीपी का डाटा आ रहा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा होता है जीडीपी का डाटा। और माइनस ज़ीरो पॉइंट वन ये पिछली बार था और माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री यानी कि यहाँ पर ये घटने की उम्मीद है। अगर ये घटता है ऐसे ही तो जीबीपी यूएसडी गिरेगा, लेकिन अगर इसके अपोजिट आता है तो जीबीपी ऊपर की ओर को जाएगा। ये फॉरकास्टेड होता है। फॉरकास्ट जो है ज़रूरी नहीं है कि हमेशा फॉरकास्ट जैसा ही आए डाटा, एक्चुअल में डाटा अलग भी आ सकता है। तो यहाँ पर एक्चुअल में पता तो उसी टाइम लगेगा यहाँ पर, लेकिन फॉरकास्ट के अकॉर्डिंग अगर आता है तो गिरावट हमें देखने को मिलेगी। नेक्स्ट जो डाटा है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा है दोस्तों, और वो है 6 पी एम पर। और 6 पी एम पर यूनाइटेड स्टेट्स का ये डाटा है और ये भी जीडीपी का डाटा है और बहुत ही ज़्यादा इंपैक्ट डालने वाला है। और यहाँ पर ये डॉलर इंडेक्स के ऊपर तो इंपैक्ट डालेगा ही और उसके जस्ट अपोजिट इंपैक्ट EURUSD के ऊपर डालेगा, लेकिन इसका इंपैक्ट जो है वो USOIL और क्रूड ऑयल के ऊपर भी पड़ेगा। अगर यहाँ पे जीडीपी अच्छी आती है यूनाइटेड स्टेट्स की, जैसे कि यहाँ पे 4.9 पिछली बार थी और इस बार उम्मीद है कि 0.3.2 होगी, यानी कि घटेगी। अगर ये घटी हुई आती है या फिर इससे भी कम आती है तो USOIL और क्रूड ऑयल के लिए भी अच्छा नहीं होगा, वो भी गिरेंगे। DXY के लिए भी अच्छा नहीं होगा, वो भी गिरेगा। और उसके अपोजिट चलता है EURUSD तो वो ऊपर की ओर को जाएगा अगर ऐसा ही आता है। लेकिन अगर यहाँ पे जीडीपी बढ़ी हुई आती है तो फिर डॉलर इंडेक्स, USOIL और क्रूड ऑयल जो है वो अच्छे ऊपर की ओर को मूव करेंगे। नेक्स्ट जो यहाँ पे डाटा आ रहा है वो बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जितना भी डाटा आता है उसमें आप ट्रेडिंग कर सकते हैं फॉरेक्स ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पर। और फॉरेक्स ट्रेडिंग के लिए आपके पास सिर्फ एक्सनेस का ही प्लेटफॉर्म है जो कि सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है, दुनिया में सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूं कि आप अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट एक्सनेस पर ओपन कीजिए। आपकी हेल्प के लिए मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है और साथ ही यहाँ पर आई बटन में वीडियोस भी बना रखी हैं, आप उस लिंक पे क्लिक कीजिए और सीधा आप एक्सनेस के वेब पेज पर पहुंच जाएंगे। और यहाँ पर आई बटन में आपको वीडियोस हैं हेल्प के लिए, जिनमें आप अकाउंट कैसे ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ कर सकते हो आप अपना पैसा, ये सारी की सारी वीडियोस आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो जल्दी से अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट एक्सनेस पर ओपन कर लीजिए। सैटरडे संडे को भी आप ट्रेडिंग कर सकते हैं एक्सनेस पर क्रिप्टो करेंसी में। और साथ ही इनका जो कस्टमर केयर सपोर्ट है वो बेस्ट है और जो विड्रॉल है वो बिल्कुल बहुत फास्ट विड्रॉल है इनके, सीधा आपके अकाउंट में पैसा आता है और वो भी within one one hour two hour के बीच में आपको अकाउंट में पैसा डल जाता है। तो बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है और दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है। बाकी प्लेटफॉर्म इसके सामने कहीं बैन भी हो चुके हैं, कहीं जो है वो इतने भरोसे लायक नहीं है। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप एक्सनेस पर अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कीजिए। और यहाँ पर जो ये डाटा आता है दोस्तों, इस डाटा के लिए हमारा जो टेलीग्राम चैनल है आप उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर आपको यहाँ पर जो है हम अपडेशन देते रहते हैं कि कौन सा डाटा आएगा, क्या क्या उसका इम्पैक्ट पड़ेगा यहाँ पर और क्या आया है एक्चुअल में डाटा, तो वो सारा हम यहाँ पर बताते रहते हैं आपको। सिक्स पी एम पर ही नेक्स्ट डाटा भी आ रहा है दोस्तों, और वो है इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डाटा, और दोनों डाटा एक साथ ही आ रहे हैं यूनाइटेड स्टेट्स के ये, और दोनों के ऊपर नजर रखिए, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपैक्ट जो है वो जीडीपी डालने वाला है। तो यहाँ पे इनिशियल जॉबलेस क्लेम 210 के से यहाँ पर 212 के होने की उम्मीद है, और ये ठीक नहीं होगा। अगर ये बढ़ता है तो इसका मतलब है जॉबलेस लोगों की संख्या बढ़ी है और वो ठीक नहीं होगा। तो आप इसके ऊपर भी नजर रखिए छः बजे। और इसके बाद जो नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है सेवन फिफ्टीन पी एम पर, और वो भी यूनाइटेड स्टेट्स का ही डाटा है। और यहाँ पे शिकागो यहाँ पर शिकागो पीएमआई का, यहाँ पर शिकागो का ये पीएमआई का डाटा आ रहा है और यहाँ पे 4.4 ये पिछली बार था और इस बार 4.5 होने की उम्मीद है। और इसका भी इंपैक्ट जो है वो डॉलर इंडेक्स के ऊपर ही पड़ेगा। अगर ये ऐसा ही आता है, मींस ज़्यादा आता है तो बढ़ेगा और जाएगा। और जो नेक्स्ट यहाँ पर आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है सेवन थर्टी पीएम पर, और वो है यूनाइटेड स्टेट्स का पेंडिंग होम सेल्स का। और पेंडिंग होम सेल्स यहाँ पर माइनस फोर पॉइंट नाइन पिछली बार था, वन पॉइंट फोर होने की उम्मीद है, ये भी बढ़ने की उम्मीद है। अगर ये बढ़ता है तो ये भी पॉजिटिव होगा डॉलर इंडेक्स के लिए, और बिल्कुल अपोजिट इंपैक्ट EURUSD के ऊपर पड़ता है। तो ये भी एक डाटा आ रहा है बहुत ही इंपॉर्टेंट। और सबसे लास्ट में जो इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है वो है यहाँ पर नेचुरल गैस का डाटा, और ये नेचुरल गैस की स्टोरेज का ये डाटा है और ये डाटा आना है एट पी एम पर, और इसका इंपैक्ट जो है वो नेचुरल गैस के ऊपर पड़ेगा और साथ ही XNGUSD के ऊपर पड़ेगा। तो यहाँ पर सेवन बिलियन ये पिछली बार था और इस बार ये माइनस ट्वेंटी सिक्स बिलियन होने की उम्मीद है। अगर ये, ये ऐसा डाटा आता है तो आप देख सकते हैं कितना, कितना यहाँ पे कम ये फॉरकास्ट किया गया है। अगर ये इतनी कम हो जाती है अगर स्टोरेज नेचुरल गैस की, तो वो बहुत ही अच्छा होगा नेचुरल गैस के लिए और XNGUSD के लिए, और उसकी वजह से नेचुरल गैस और XNGUSD ऊपर की ओर को मूव करेंगे, क्योंकि अगर ये कम आती है तो इसका मतलब है कि डिमांड बढ़ी है तभी इतनी कम होती है, तो वो चीज़ पॉजिटिव होगी। और लेकिन अगर इससे उल्टा आता है तो फिर नेगेटिव हो जाएगा। तो दोस्तों ये है डाटा जो कि आ रहा है, और I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then have a nice day, good bye.